जबलपुर के सिहोरा थाना अंतरगत एक संसनी खेज लूट की घटना का खुलासा हुआ इस घटना में शिकायत करता ही निकला आरोपी आपको बता दें कि थाना सिहोरा में मंजू यादव शिकायत करता ने रिपोर्ट डर्ज कराई और सिहोरा पुलिस को बताया कि मैं अपनी दुकान से रुपियों से भरा बैग लेकर ICIC बैंक की ओर निकला तब दो बाइक सवार लोगों ने आकर मेरे बाजू से गाड़ी को सटा कर कंधे में तंगे हुए बैग की बद्दी में पीछे बैठे बाइक सवार व्यक्ती ने चाकू मार कर पैसे से भरा बैग छीन कर ले गए इस अंसनी केस लूट का खुलासा करते हुए प्रैस वारता के दोरान पुलिस अधीचक सिद्धार महुगना ने बताया कि पुलिस के द्वारा एक गठित तीम बनाए गई जांच के दौरान पुलिस ने CCTV फुटेज को खंगाल पूर्ज में पकड़े गए संबंदित आरोपी उसे फूशताच की है अब इसका परदा फार्श हो गया है इसमें छे आरोपी है इसमें उलेगनी बाद यह है कि जो फर्यादी थे वही इसमें आरोपी है जो मंजू यादव जो कैश कलेक्ट करके जिनके आपकाम करते थे यूश टेडर्स के आँप वहां से कैश लेकर के वाई से इसी बेंग जा रहे थे यह उनीकी दिवारा मंजू यादव के द्वारा ही है जो साजी रजी गई थी इस मंजू यादव का साथ इसमें इनके इनीगे गाओं के उनके दो परिचित लोग इनका नाम सत्त्यव राजपूर और अजेगर था कि जब यह वह कैश उस दिन चार तारी को लेकर निकले थे तो उन्होंने खुद ही सूचना यानि कि मंजू यादव में खुद सूचना यह चीजित की सत्यम राजपूद को दी सत्यम राजपूद और अजेगर यह दोनों मोटर साइकल दे थे उन्होंने इनका पीछा किया और फिर एक नाट की रूप से हुबैग चीना और फिर एक नाट की रूप से हुबैग चीना